ठीक है जी आज का जो हमारा केरेकटर है वो है लॉयलिटी यह 15 है आपकी नदर में क्या 14 है अनेस्टि तक चले देखते हैं फिर यह 14 है यह 15 है जो भी है ठीक है ठीक है तो लॉयलिटी क्या होती है आसान अलफाज में इसको उर्दू में कहेंगे वफादारी क्या बुलेंगे? वफादारी ठीक है वफादारी का मतलब आफ अफवदार हैं सही है? अच्छा अगर आपसे सवाल पूछें के वफा क्या होती है? बिलकुल जो एहद आप अपने आप से करते हैं ठीक है? उनको आप पूरा करें उन्हें निभाएं इसे कहते हैं वफादारी ठीक है? बाज अकात हम ये कहते हैं के वो बड़ा बेवफा है सही? इसे हम ये मुराद लेते हैं के जो वादा उसने हम से किया वो उसने पूरा नहीं गिया सही है तो वफा का तालुख अगर ये बात आप अच्छी तरीका से समझ लें कि दूसरों से नहीं है बलके अपने आप से है यानि बजाए इसके कि आप ये कहें कि सारे लोग वफादार हो और जो वादे वो हम से करें वो पूरे करें तो ये बड़ा मसला हो जाएगा फिर हर आदमी दूसरों की बुनियाद पर सोचेगा कैरेक्टर बनाने का मतलब दूसरे को तब्दील करना नहीं होता जब आप कहते हैं कि मैं अपने कैरेक्टर पर काम करूँगा मैं अपना कैरेक्टर बनाओंगा मैं अपनी कैरेक्टर बिल्डिंग करूँगा तो कैरेक्टर बिल्डिंग में काम ही दर असल किस पर होता है अपने आप पर, अपनी सोच पर अपने एक्शन पर ठीक है? अपने यफिन पर तो अगर आप के केरेक्टर में लॉयलिटी है तो इससे मुराद ये है कि आप अपने आप से जो एहत करते हैं उसे पूरा करते हैं तो अगर एक जुमले में लिखा जाए इसको वफदारी को ये लॉयलिटी को तो अपने आप से किये जाने वाले एहद को पूरा करने तो इससे हम जाते हैं लॉयलिटी देखो जैसे हम ये कहते हैं कोई आदमी किसी कमपनी में काम कर रहा है अच्छा कमपनी वाले हम बोलें ये बड़ा लॉयल है बड़ा वफदार है हमारा तो वफदार का क्या मतलब है वो ये समझते हैं कि जो काम इसको दिया जाए वो पूरा करता है चोरी नहीं करता तो असल में वफदारी कौन देख रहा है कमपनी वाले देख रहे हैं लेकिन अगर आप उस आदमी की तरफ से देखो तो उस आदमी ने अपने तोर पर जो एहद किया है कि मैं वक्त पर आउँगा काम पूरा करूँगा रंडी नहीं मारूँगा यहां से माल चौरी नहीं करूँगा यह किसने एहद किये हैं उस शफस नहीं किये हैं अपने आप से ऐसे यह ना लाग अगर कमपनी उसको असूल बना के देदे कि तुम यह करोगे यह करोगे यह करोगे यह करोगे और वो अपने आप से यह यह ना करे वो दिल में यह सोचे कि हाँ हाँ करूँगा लेगिन जहां उसको मौका मिले वो चोरी कर ले जहां उसको मौका मिले वो डंडी मार ले काम में जब देखे दर कोई नहीं देख रहा तो सो जाए जाके चुप कैसे चीके तो असल में जो दूसरे आदमी ने या कमपनी ने जो उसको असूल बताएं इसकी इंपॉर्टेंसी वफदारी में नहीं है ये तो नजम जबत जो कमपनी बना रही है जो इंप्लॉई है या जो काम करने वाला आदमी है जब वो ये बात तैय करेगा अपने आप में अपने अंदर में कि मैं चोरी नहीं करूंगा मैं वक्त की पाबंदी करूंगा मैं काम पूरा करके दूंगा मुझे जो सैलरी मिलती है उसका हाक अदा करूंगा जब वो ये एहद करे और इस पर पाबंद रहे तो अब हम इसे क्या कहेंगे कि वो शख्स कंपनी का लॉयल है या वो कंपनी का वफदार है ये बात आपके समझ में आरी है तो आम तोर पर हम वफदारी को दूसरे तरफ से देखते हैं नहीं इसको दूसरे तरफ से न देखें बलके इसको सेल्फ केरेक्टर के लिहाज से सोचें अपने लिहाज से सोचें कि आप के अंदर लॉयलिटी है या नहीं है ठीक है अल्लाम अगबाल ने एक शेयर बड़ा अच्छा का आए ये एक नजम है उनकी नहीं हुझा की खिद्मत में जब हाजिर होंगा मैं तो फिर क्या होगा बड़ा अच्छा उन्होंने नजम बांदी है और ये बोलाए के मेरा जब दुनिया से दिल उपता गया तो फिर मैं यहां से पूछ कर गया पूछ करने का मतलब चला गया जब मैं पहुँचा वहां दरबार में चीक है तो वहां हुझूर सल्ले लाओ ले सल्लम ने मुझसे पूछा कि तुम आयो मेरे लिए दुनिया से क्या लायो तो वहां उन्होंने एक शेर कहा है हुझूर दहर में आसूदगी नहीं मिलती दहर का मतलब तो दुनिया आसूदगी का मतलब परार चैन तो वह कहरें हुझूर दहर में आसूदगी नहीं मिलती तलाश जिसकी है वो जिन्दगी नहीं मिलती तैलाश यरुन आई ये गा साहिए पिर कहते हैं हजारो लाले गुल है रियाज-े-हस्ती में नहीं इन्सान की जो हस्ती है उसका जो सेल्फ है उसमें हजारो फूल है लाला गुल का मतलब बहुत सारे फूल बहुत सारे खुसुसियाद बहुत सारे करेक्टरिस्टिक्स तो कहते हैं हजारो लाला गुल है रियाज-े-हस्ती में रियाज हस्ती का हुआ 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 उसमें हुबू, वो कली नहीं बूती है, लोगों में खुसूसियात तो बहुत हैं, वफा नहीं हैं, अभ यहाँ अल्लामाई अकबाल ने जो वफा डिफाइन किया उससे क्या मराद है? वफा से अलामा इखबाल की मुराद यह है कि शक्सियत के अंदर ये quality कि वो जो अपने आप से एहद करे वो पूरा नहीं करता वो समझता है कि चोरी करना बुरी बात है लेकिन करता नहीं, करता है चोरी मौका मिले तो, कर जाएगा चोरी वो समझता है कि मुझे वक्त की पाबंदी करनी है लेकिन नहीं करता है यानि जो एहद उसने अपने आप से किये हैं रात को सोते वक्त वो एहद करता है कि सुपर जल्दी उठोंगा सुपर आंग भी खुल जा दिये आना गानी करता है या आदमी में वफा नहीं है सही है उसने ये एहद किया था कि मैं रोजाना दो घंटे मैद पड़ूँगा अपने आप से वादा किया था मेरा मैद कमजोर है प्लाइन बनाया सोचा कि मैं यह करूँगा जाके लेकि जब छुटी आ गए ही तो आना कानी आना कानी कल करूँगा परसो करूँगा नहीं करा तो जो एहद वो अपने आप से कर रहा है वो पूरे नहीं कर रहा है तो उसमें वफा नहीं है जो आदमी अपने आप से किये हुए एहद पूरे नहीं करेगा वो क्या आप किसी दूसरे से किये हुए एहद पूरे करेगा सवाली पैदा तो पहले दरजे में ये बात हमको समझनी होगी सारे बच्चों को कि हम अपने आप से लॉयल हों या हमारे अंदर लॉयलेटी पाई जाए हम जो एहद करें उसे पूरा करें सही है ये बात समझना आगए आपको अब में चार बाते पांच बाते हम हमेशा से लिखते हैं वो हम इसके बारे में लिखेंगा खोलने के लिए केर अबाउट पीपल नमबर एक लोगों का खयाल रखना ठीक है जो आदमी लॉयल होगा वो लोगों का खयाल रखेगा सबसे पहले लोग लोगों में जब हम कहते हैं लोग इनसान पबलिक उनका खयाल रखें उसमें जो सबसे पहला शखस आपके सामने होता वो आपकोद होते हो याद रखना है ये बात अक्सर हम ये कहते हैं हम जब सारी दुनिया को देखते हैं, मा को, बाप को, वालदें को, दोस्तों को, हम सब का लिहाद रखते हैं, सब का ख्याल रखते हैं, और इन सारे मामले में अपना ख्याल रखना बूल जब हम यहां के रहें लोगों का ख्याल, तो उस लोगों में, दुनिया में जितने लो अपनी सोच का ख्याल नफसियाती जो मसाहिल आपके हैं उनका ख्याल उनको कई बंद मानना होता है न जहें आपका जो है अगर बहुत परिशान हो रहा है तो आप क्या करोगे मैनेज करोगे अपने आपको अच्छा इसके बाद फिर पबलिक का ख्याल जो आपके खरीब हैं माबाब हैं उनका ख्याल ख्याल से क्या मुराद है पर्वा कि पर्वा करना तो लिहास करना उनकी सहथ को देखना उनकी अराम को देखना ठीक है उनकी खाहिशों को पूरी करने की कोशिश करना जितना हमसे हो सकता है जाइस खाहिश हों गा, इसको हम कहते हैं, कि आप लोगों का ख्याल रखते हैं, अच्छा आदमी वही लोगों का ख्याल रखेगा, जो लॉयल होगा, कैसे, आपके वालदें आप से ये तवक्व करते हैं, मिसाल के दो रोपर दस्वी वालों से, ये अन्हुन रेडा ये उन् नहीं करोगे कि मुझे तो दस्वी जमाद में इगरेट लेना है उसके लिए मुझे नाइंध में भी महनत करनी है उसके लिए मुझे टैंध में भी महनत करनी है तो आपने अगर अपने आप से ये एहद नहीं किया तो क्या आप उस वालदें की तवक्व पर पूरा उतर सकते हैं किसी की भी तवक्व पर पूरा उतरने के लिए ये जरूरी होता है कि पहले वो शफस अपने आप से एक भरपूर किसम का मौाइदा करे आहद करे आप इसी कमपनी के लॉयल कब हो सकते हो जब आप खुद अपने आप से एहद करोगे तो भी मैं ये काम करूँगा और मैं ये काम नहीं करूँगा ठीके तो लॉयल होने का मतलब सिर्फ और सिर्फ ये है कि आपने अपने तहीं जो एहद किये हैं जो वादे किये हैं अपने आप से कि जो आपने कंडिशन्स बना ली अपने पास आप उन कंडिशन्स को पूरा करने की सौ फिसद कोशिश करोगे दिल, जान, पोटेंशल सारा इस्तेमाल करोगे ताकि आप वो बात कर पाओ जो आपने सुची देखिए होदा यही है कि हम लॉयल नहीं होते अपने आप से जब अपने आप से नहीं होते तो पिर किसी से भी नहीं होते हम किसी की खाहिश पूरी नहीं गर सकते किसी का खयाल नहीं रख सकते ठीक है, यह बात जहन में डल लीजिए मैं अक्सर यह बात कहता हूँ लोगों को कि आपकी अगर सहत खराद है तो खुदा के लिए आप अपनी सहत का ख्याल खुद रखें ठीके आप कहें नहीं है मेरी सहत का ख्याल तो मेरी अमी रखेंगे मेरी सहत का ख्याल मेरे अबा रखेंगे क्या मुम्किन है ये मुम्किन नहीं है आपको अपनी साथ का खयाल खुद रहना दवा खुद खानी आप बोलू मैं नहीं खाना दवा मैं मरना चाहता हूं क्या होगा फैर कुछ भी नहीं होगा कोई जबर्दस्ति आपको खिला सकता है कुछ भी नहीं कर सकता है इसलिए जरूरी है कि आप जब निकलें इस ख्याल से कि मैं सब लोगों का ख्याल रखते हूंगा तो उसमें सब लोगों में सबसे पहली लाइन में कौन ख़ड़ा होना चाहिए आप खुद अगर आप स्ट्रॉंग हो तो आप लोगों की मदद कर पाओगे अगर आप सहद मंद हो ती मारदारी कर पाओगे ऐसे ये ना अगर आपके पास इल्म है तो आपकी फैमिली में जो लोग इल्म वाले नहीं हैं उनको इल्म दे पाओगे आप बोलो मैं सब का ख्याल रखूँगा अपना ख्याल नहीं रखूँगा आप दस साल बाद क्या होगा? आप भी उन लोगों की लिस्ट में कड़े होगे जिनका दूसरे लोग ख्याल रख रहे हो तो सबका ख्याल रखने के लिए बहतरी जो स्ट्राटेजी है वो ये है कि आप सबसे पहले अपना ख्याल रखे अगर ये स्ट्राटेजी हर आदमी इफ्यार कर ले कि मैं अपना ख्याल खुद रखूँ गए तो क्या होगा? आप देगी घर के सारे फ़र्द सही हो जाएंगे मसला आता का है? मसला आता ये कि जब आप दूसरों से तवक्वाद बांदे ले अम्मा ये सोचते हैं कि अब्बा उनका ख्याल रखेंगे अब्बा क्या सोचते हैं? कि अम्मा उनका ख्याल रखेंगे बच्चे क्या सोच ले? अम्मा उनका ख्याल रखेंगे सही है? सब लोग ये सोच रहे हो और सब एक दूसरे पर डिपेंड कर रहा हूं याद रखिए एक दूसरे पर डिपेंड करने से मसले हल नहीं होते हैं मसले हल होते हैं इंडिपेंडेंसी से सेल्फ डिपेंडेंसी से अपने पैरों पर खड़ा होने से मैं आपको जब ये कह रहा हूं लोगों का ख्याल रखें तो इन लोगों के अंदर मेरे जहें में सबसे पहला लोग कौन है वो आप खुद है सहथ का ख्याल लिबास का ख्याल अखलाग का ख्याल तालीम का ख्याल सही है आप जब दौलत कमाने जाएं तो पैसे कमाने का ख्याल अच्छी जिन्देगी गुजारने का ख्याल ये आप जब करेंगे तो पिर आप इस खाबिल होंगे कि लोगों के साथ भी आप अच्छा सुलूक कर सकें उनका भी ख्याल रख सकें जो तैरना जानता होगा वोही डूबोने डूबने वाले को बचा पाएगा ऐसे समझे लो आप साइए मैं इस ख्याल से तैरना सीखूंगा ताके डूबने वाले लोगों को बचा सकूँ अब मैंने एहद करना अपने आप से कि मैं तैरना सीखना है और मैं यह एहद करूँ कि मैं महीने के और 3 दिन swimming की k trail sign करूंगा कहीं जाकर ღ कराँ ए ela नहींगा है। यह इहद है। जब ऐत पूर में लायल रहा। और रहन है। और उन 3 दिन को ने तह की हैं कि तीन दिन में जाना है उसमें दूसरा कोई काम नहीं का कोई। सारे चीज़ें छोड़के उन तीन दिन में वो कोर्स कम्प्लीट करूँ मैं ऐसा क्यूं कर रहा हूं ताके मैं लोगों का खयाल रख सकूँ लोगों का खयाल रखने के लिए मुझे सबसे पहले क्या करना पड़ेगा अपना खयाल रखना पड़ेगा ये बाद आपके समझा रही है मैं तालीम्याफ्ता होंगा तो लोगों को इल्म दे पाऊंगा मैं सहत मन होंगा तो लोगों की तीमारदारी कर पाऊंगा मैं दौलत मन होंगा तो लोगों की पैसों से मदद कर पाऊंगा ऐसे ही है ना मैं ही टुनू मैं यह बिलकुल हुकाट हुगया मैं जाहिल रह गया एगे मुझे ही तेरना नहीं आता और लोग डूबरे हो मेरे सामने क्या मुमकिन होगा कि मैं लोगों का ख्याल रखता हूँ तो लोगों का ख्याल रखने के लिए मैं जो अपने आप से एहद करूँगा जो कॉलिटी मुझे अपने अंदर प्यादा करनी है वो मैं पूरी करूँगा यह यह वफादारी वफादी जिसमें हो वो कली नहीं मिलती मैं तो वो कली बनूँगा जिसमें बेशमार खुसुसियाद दी होंगी और उसके साथ साथ वफादारी भी हो यह बात आपके समया आगए लोगों का ख्याल रखना दूसरी बात कीप माई कमिट्मेंट खुद से किये हुए एहद को हर सूरत में पूरा करना फुद से किये हुए एहद को हर सूरत में यह जो फिल्म के अंदर आदाना है तुम बेवफा हो देखा हैं फिल्म में बुलते हैं तुम बेवफा हो बोलते हैं मसला सारा यह था कि उसने मेरे साथ बेवफाई गी कहते हैं न ये वफा और बेवफाई का जो फिल्मिक कॉंसेप्ट है इसको अगर आप बड़े गौर से देखें न तो आपको नदर आ जाएगा देखो मैंने किसी लड़की से ये एहद कर लिया कि मैं तुम से शादी करूँगा ये एहद मैंने कर लिया खुद से नहीं किया खुद से अंदर क्या सोचा मैसिज खोला तो पांच दोस्तें उसके पांचों से एहद किये तुस्से भी करूँगा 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 अब आप बताएए ये आदमी अगले दस साल के बाद वफ किया अपने आप से एहद नहीं ये पहशान कैसे होती ये आदमी वफदार है देखो जो आदमी अपने आप से जो एहद करता हो वो पूरे करता हो लड़कियों के खासतों पर ये बात समझनी चाहिए आपको कैसे बज़े लेगा कौन शाथ वफदार है बड़ा मसला है न ये तो किस को कहेंगे कि कोई आपको अगर पर्पोजल दे कोई पर्पोस करे आपको लड़कियों को पर्पोस करते है लड़के तो आप किस लड़के को बोलोगे हाँ हाँ तो बोलना पड़ता है ना तो आप कैसे पता जलेगा आपको आप ये देखों कि ये आदमी अगर अपने आप से किये वे एहद पूरे करता है तो ये मुझसे भी किये वे एहद पूरे करे ये अगर अपने आप से पूरे किये वे एहद पूरे नहीं करता तो ये मुझसे भी जो एहद करेगा पूरे नहीं करता तो वफादारी अगर आप के अंदर है तो उसकी पहली अलामत है वो ये आप अपने आप से एहद किये वे एहद पूरे करता है हमेशा याद रखनी है ठीक है? यानि मैं अगर ये तैय कर लो मैंने फैसला कर लिया कि मैं उस लड़की से शादी करूँगा सही है तो अब ये एहद में पूरा करूँ अब यह नहीं कि मैं दूसरे के साथ भी मेसेजिस कर रहा हूँ और तीसरे के साथ भी कईयों शादी में गया तो मापे भी मैंने पैया को माना शुरू कर दिया दूसी जगा गया मावे बे पैया गुमाने शुरू कर दिया ठीक है? नई क्योंकि मैंने अपने आप से आहद किया हुआ है कि मैं इस लड़की से शादी करूंगा तो मैं जहां जाता हूँ बागी सारी लड़कियों को मैं बहुत इहतराम से देखता हूँ मैं बहुत उनका अदब करता हूँ मैं उनके साथ पैया को माने नहीं लगता ये बास मैं आरी आपको नहीं आरी ये आपका एहद में ये सारी बातें आपको फिल्मी बता रहूं फिल्मी ठीक है? आप भी जब जिन्दगी के पर्पोस करने से पहले आपको अपने आपको मेंटेन करना होगा एहद बांगना होगा अपने साथ जिन्दगी में कुछ भी हो जाए बस मैं इस लड़के से शादी करूँगा सही है? ये कब होगा? जब आप बच्पन से वफदार होंगे जब आप कहते होंगे मैं सुबार फजर की नमास खुड़ूंगा और आपकी आप खुलती हो तो आप फॉरन बैट शोड़ जाते हो ये आप अपना एहद पूरा करने हैं आप वादत पड़ गई है एहद पूरा करने हैं समझ मैरी बात आपको जो अपना ख्याल नहीं रख सकता वो दूसरों का ख्याल कैसे रखे मतलब कोई लड़का लड़कियों को पर्पोस करे और वो खुद फुकाट और कंगा भी सही से नहीं करता कपड़े भी उसके ऐसी है अखलाग भी बेकार है और दाड़ी भी बड़ी है और बड़ा आजीब सा है गुटका खा रहा है अब आप ये सोचों कि ये जो आदमी आप से कह रहा है ये जो कह रहा है इसमें जाने कोई जान नहीं जो ऐसा बोले बाई सबसे पहले तू अपने आप से तो एद करके गुटका छोड़ूँगा चालिया छोड़ूँगा जिन्देगी गुदाना तो बहुत बड़ी बात है शादी करना तो बहुत बड़ी बात है चालिया छोड़ूँगा तो बहुत असान गाम है चालिया तो छोड़ पहले बात की बात देखी जाएगी हमारे पास मसला ये होता है कि हमारे पास हम लोगों से वादे कर लेते हैं और अपने आप से वादे नहीं करते हैं जब लोगों से वादे कर लेते हैं और अपने आप से नहीं करते हैं तो नतीजा क्या निकलता है कि हम कोई भी वादा पूरा नहीं करते हैं नहीं, अगर आपके अंदर लॉयलिटी है और आपने ये तैय कर लिया है कि मैं अपने बारे में जो सूचूँँगा, जो प्लान में करूँगा, जो एहद में अपने आप से करूँगा, मैं उसे हर हाल में पूरा करूँगा, टाइम का फेक्टर लगा कर पूरा करूँगा, मैंने अगर यह सोचा है कि मैं अपनी राइटिंग सही करूंगा, तो मैं बोलूगा, मैं अपनी राइटिंग तीन महीने में सही करूंगा, उसके लिए रोजाना अदा घंटा बैठूंगा, और फिर मैं बैठूं, कुछ भी हो जाए, कैसे भी हाला थों, छुट्टी हो, संड हो, बारिश हो रही हो, कोई हो मौसम हो, उस टाइम में आऊंगा और आके बैठूंगा, तो मैंने यह एहद किया है, कि तीन महीने के अंदर मुझे अपनी राइटिंग क्या करनी है, सही करनी है, जिन लोगों में यह क्वालिटी पैदा होगी, वो लोगों का खयाल वो अपना खयाल भी रख चुके होंगे और फिर वो लोगों से जो एहद करेंगे, उस एहद में उनका अपना एहद भी शामिल होगा, यानि जब वो किसी को परपोस करेंगे, तो उस परपोजल में सिर्फ बाहर का परपोजल नहीं होगा, इंटरनल परपोजल भी होगा, यस, मैं ये करूँगा, किसी भी कीमत पर करूँगा, मैं बच्पन से जो सोचता आया हूँ वो करता हूँ, कि मेरी फितरत का हिस्सा होए, मेरा करेक्टर बन गया ऐसा, कि मैं जो एहद करता हूँ अपने आप से पूरा करता हूँ, ये भी एहद मैंने किया है, जिसका मैंने हुबू वो कली नहीं मिलती अल्लामे खबल ने शिक्वा किया है कि यहां लोगों में बड़ी खुस्थियादें वफा नहीं है वो जो बात कहते हैं अपने आप से वो पूरा नहीं करते है यहां समझागे दूसरी बात तीसरी बात encourage others in the right direction दूसरों की दुरुस्त सिम्थ में होसला उजाई करते हैं चीक है यह भी आप दूसर सो लॉयल होते है बाज वकात ऐसा होता है कि कोई आदमी आपके पास आता है और आप से कोई मशवरा मांगता है यार मैं ये कारोबार शुरू करने जा रहा हूँ आप मशवरा दीजिये में क्या करूँ अब आप जो सही समझते हैं आपके अंदर ये कि यार ये बात सही है वो मशवरा आपको उसे देना है तो आप उसके लिए लॉयल हुए और अगर आप ने उसको ऐसा मशवरा दिया क्यों ये डूब जाए इसका काम खराब हो जाए ये फज़ जाए जिसको मज़ा चकादू में तो आपके अंदर कुछ और है और बाहर आप उस आदमें को कुछ और बता रहे है तो आप दर ऐसल लॉयल नहीं है बाज अदर ऐसा होता है क्यों कोई आदमी आपसफे शवरा माँगने आता है और वो खुद चाता है क्यों उसको आप वो ही शवरा दे जो वो चाता है बाज वकात ऐसा भी होता है, जैसे मिसाल के दोपर मैं फैसला कर लिया पान की दुकान खुल लेगा, अब मैं आपके पास आओं और आके बूले, यार मैंने प्लान बना लिया है, फलानी जगा पान की दुकान खुलूँगा, आप ने बना यार जाहिसाब आपके अंदर तो यार जाते हैं, यह करें, आप आप शही मश्वरा दे रहें मुझे, पान की दुकान में बड़ा फायता है, ऐसा है, ऐसा में दलीले दे रहा हूँ, आप क्या था है तो थोड़ी देर के बाद, बोलते हैं यार इस आद्मी को मश्वरा दाना बेकार है, बड़ आप इसकी हा मेरा मांगा था मेरा मश्वरा ये है पस आपकी अपनी सोच ठीक है जो भी होगी लेकिन आप ने क्योंकि मुझसे राय मांगी थी मैं इस राय को बैतर समझता हूँ तो फिर आप क्या होंगे दूसरों की दुरुस्त सिंप में होसलर राय करने वाले होगे वरना हमारे हैं क्या इसको फसा देते हैं बहले फज़ आए अच्छा है या करते तो दुरुस्त में हैं लेकिन डरा बहुत देते हैं तो हम बोलेंगे कि वो आपके साथ वफदार नहीं है अगर आप लोगों के साथ वफदार हैं तो आप उनकी राय डायरेक्शन में उनके इंकरेजमेंट करें पर आप लोगों करेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगे सब्सक्राइब आपको चौथा पॉइंट अब ओन हुआ है ठीक है ओके जरूरत में दूसरों की मदद करना यह आपकी लॉयलेटी शो करेगा ठीक है याद रखे हमेशा हम दुनिया में रहते हैं जंगल में रहते नहीं है सही है हम इनसानों के दर्मियान मौजूद है हमें लोगों की जरूरत होती है आप अगर कभी सोचो कि आप बच्पन से लेकर अभी तक जो आए हो उसके लोगों के आपको जरूरत हुई है चलना आपने सीखा है लोगों की मदद से बोलना आपने सीखा है लोगों की मदद से अखलाव आपने सीखा है लोगों की मदद से ऐसे ही है ना, अगर ये सारे लोग नहीं होते, तो शायद आपके लिए बड़ा मुश्किल होता, गोर करना भी मुश्किल होता, समझना भी मुश्किल होता, तो बहुत सारे लोग मिलकर आपको सपोर्ट कर रहे होते हैं, बिलकुल ऐसे ही आपको भी बहुत सारे लोगों की क् उनकी जरूरत में उनके काम आना होता है देखो एक जरूरत तो होती ही पैसों की और एक जरूरत वोती है जिसमें पैसे नही होते teu खीकर? मश्वरा होता है थीकर? जिम्यदारी होती है Whisal के दिब ओपर आपके वालदे जो बूड़े हो रहे हैं उनको आपकी जरूरत है आपके वालदें जो बुड़े हो रहे हैं उनको आपकी जरूरत है आपके घर के अंदर अगर छोटा कोई बच्चा है जो अभी चलना सीख रहा है उसको आपकी जरूरत है समझे मैं अरी बार इसकूल के अंदर आप काम करते हैं स्कूल इंतिजामिया को आपकी जरूरत होती है मुफ़ली मामलात के अंदर तो जो आदमी ये सोचता है कि मैं जहां हूँ मेरी जहां जरूरत पड़ेगी मैं उसे पूरा करने की कोशिश करूँगा तो हम कहेंगे इस आदमी के अंदर लॉयलिटी पाई जाती है जो भाग जाए जुरूरत से आंखें चुरा ले उसको नजर आ रहा हो कि मुझे यहां यह काम अच्जाम देना चाहिए इस शक्स के साथ मुझे हमदर्दी करनी चाहिए इस शक्स के साथ मुझे इमारदारी करनी चाहिए इस बच्चे को मुझे बोलना सिखाना चाहिए चोटा बच्चा है ना उसको बोलना सिखाते है सही मिसाल के दोपर उसको पानी बोलना सिखाना है सारे घरवाले उसको पानी के वज़ाए कुछ और बोलना सिखा रहे है आपने महसूस किया नहीं वे इसको पानी बोलना सिखा रहे है अब आप अपनी जरूरत उसकी जरूरत के लिए आप खड़े हो गए चलते फिरते आप उसको बोलो पानी साही से बोलो पानी यह आप क्या कर रहे हैं उसकी हेल्प करो, जरूरत में दूसरों की मदद करो, एक तो मैंने का पैसों की जरूरत है, पैसों की जरूरत में जब आप पैसे वाले हों, तो आप पैसों में लोगों की मदद करेंगे, लेकर ना आप जब तक आप पैसे नहीं हैं, आप स्टूरें अपने माशरे की खिदमत करूँगा ये सब एहद हैं दर असल आपको याद है ना और असलावजाई करूँगा पूरा करूँगा ख्याल रखूँगा ये पाँच एहद आपको अपने आप से करने है अपने माशरे की खिदमत करूँगा माशरे का मतलब आपके इर्द की ज़िए लोग हैं कम्यूनिटी साही एक तो होता गर का सौधा लेहा है अपना और एक ये होता है कि आपने ये देखा कि आपके महले की लाइट चली गई तो मैं कम्प्लेन करा दूँगा गटर बंद हो गएं तो मैं जाकर दर्खास दे दूँगा खुलवाने के लिए इसको कहते है कम्यूनिटी की हेल्फ आपने देखा गली के अंदर बहुत सारे बच्चे इसकूल नहीं जाते हैं आपने उन सारे बच्चें को जमा किया बोलो भी रोजाने एक घंडा मैं आपको पड़ाओंगा घर पे आना आप मेरे मैं आपको लिखना पढ़ना सिखा दूँगा दूँगा कम्यूनिटी की हेल्फ है आपने देगा गली के अंदर आप में बहुत अंधेरा हो जाता है आपने लोगों से पैसे लिए लाइट लगा दी तो कम्यूनिटी की हेल्फ हो गई समझे मैरी बात आपने बोलो है ये पूरी गली के अंदर दरख नहीं एक भी ऐसा करता हूँ मैं दरख लगा देता हूँ उपर आपने तारवार जान नहीं आप अब दरख लगा दिया पानी दे ले उसको कम्यूनिटी की हेल्फ हो गई ये आप करूगे तो आप लॉयल होगे यह भी जब गाता कि वे सबसे पहले कोई है अप निए जी आप कोडिनेटर दे ढ़ारी और कोडिनेटर मेरी आपको है या या जब हम यह कहते हैं आ कि मैं अपना ख्याल रखो अपना ख्याल एकाद ड़ी नहीं के फुद घर्ज वन जाओं गाओं किसी का ख्याल ने रखुए अपना ख्याल इसलिए रखूँगा ताके दूसरों का ख्याल रख से तो अपने माशरे की खिदमत करूँगा आप मैंसे कितने बच्चे हैं अभी जो ये समझते हैं कि वो अपने माशरे की खिदमत कर सकते हैं जिनमें करने का रुजहान है या आप लोग अपनी माशरे से नाला हो गहां बहुत ये बेकार माशरे है, सोसाइटी खराब है जिस को देखो लड़ाई पर आमादा है जिस को देखो लड़ा है अब आपना ख्याल लगो, भाई छोड़ो सबको ये आपने सोच बना ली है अपनी ये आपने ये सोच बना ली है नहीं मुझे अपनी कम्यूनिटी की मदद करनी है अपनी कम्यूनिटी का ख्याल रखना है कितने लोग हैं सारे बच्चे हैं तक रिवा किसी ने ये जैन बनाया बेकार है मुझे याद एक दफ़ा मैं भी एक वक्त ऐसा आगया था कि मैंने इस सोच लिया दा रहे है यार इस माशरे पर काम करना बिकार है जिसमें सब लोग जो हैं जाहिल है और कुछ नहीं हो सकता लेकिन बाद में मुझे असास भा मेरी इस सोच गलत है आपको अपने माशरे को बदलने के लिए अपना रूल प्ले करना होता एक तो अफराद पे काम होता है जैसे मैं अफराद पे काम कर रहा हूँ बाद अफराद पे काम नहीं होता आप आप वह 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 पे काम करते हैं डारख लगाये। दरख लगाना बहुत असान गाम होता, साथ सुतरा की लिए आपना रोल पले कर सकते हैं। आप रात को स्ट्रीट लाइट लगा सकते हैं, आपके महले में पानी के मसाइल हैं तो उसको हल करने के लिए अपना रोल पिले कर सकते हैं, आपके महले में बच्चे पढ़ नहीं रहें, इसको नहीं जा रहें, आप उनको पढ़ाने के लिए गंटा दे सकते हैं, इसे आप कह केरेक्टिरिस्टिक उनमें आजाए लॉयलिटी की बुनियाद पर तो आप देखी क्या हो रहा होगा सुसाइटी में कैसे इंकलाब आएगा कैसे चेंज आएगा आला कैसे बदलेंगे लेकिन लॉयल ही ना हो बेवफा हो गर में पढ़ा रहे तो बस साही कुछ भी वहरा हो बज़े से कैसे अपने आपको भी बदलने की कोशिश नहीं कर रहा हूं तो हम बुलेंगे कि या आदमी लॉयल नहीं है तो हमने यह अपने आप से एहद किया कि हम लोगों का खयाल रखेंगे लोगों में सबसे पहले कौन है? हम खुद खुद से किये हुए एहद को हर सूरत में पूरा करेंगे कुछ भी होजा है दूसरों की दुरुस सिंथ में होसला अफ़ाई करेंगे हम जुरूरत में दूसरों की मदद करेंगे और अपनी कम्यूनिटी का खयाल रखेंगे साही है? आज आप में से हर आदमी कोई ना कोई एहद अपने आप से कर ले तो आपके अद को करने के लिए काम से करेंगे तो आपके अनदर लोयलेटी आ इस्ता है पैदा होना शुरू हो जाएगी कुल छेखें रजार को अफिद ह हमे में एहत किया था करuje डिका अपनेहाँ कि यह अपने आप से अनकान हैके अपने हो नि uit है कितने बड़े लगा कंगरstalk अए क् meglio मैं तेन सो निम यह तैयार कि लिए लगवर क घर के इंधर ओगा कि इतने बड़े तकि कई आए слыш करना भी तॉट यह आड़ लगा है यह बना कि अन्ताशन गर और फिर इसे है था भी ने जब करता है। अप कर दो नही बना करता है, पिर आपको वसाइल नजलाने लगते हैं। अभीन दिखाता है अगले दूसरा गर लिया आगले दूसरा गर लिया पांच बाह लिया और इसारे आद पूरे नहीं हो अपनी अपनी जात से बस फिर में बड़ा होने के बाद ना तो लोगों का खयाल रख पाऊंगा, ना दूसरों की दुरस्थिंद में कभी वस्ला जाई करूंगा, ना मददी कर पाऊंगा, कम्यूनिटी का तो खयाल छोड़ी दीजे, कम्यूनिटी का खयाल तो छोड़ी दीजे, तो मुझे उमीद है कि आप सब लोग अपने आप से कोई ना कोई एहद करेंगे, और उसको एक जगा पे लिख लेंगे, और रोजाना की बुनियाद पर उसका थोड़ा-थोड़ा काम शुरू करेंगे, ओके, थैंक्यू वेरी मच्छ,